city, यानी शहरों में राजनीति किस तरीके से होती थी और उसका इम्पैक्ट कितना था किसी भी देश पर या फिर जो किसी भी देश के ऊपर हम समझ सकते हैं। तो देखिए इसके लिए कुछ एग्जाम्पल्स यहाँ पे दिए दिए गए हैं, लेकिन एग्जाम्पल से पहले कुछ चीज़ें मैं आपको समझा दूँ। तो देखिए जब हम लंदन की बात कर रहे हैं, ब्रिटेन की बात कर रहे हैं, तो आपने पिछले वीडियो में जैसा देखा कि लंदन जब इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ उससे पहले बहुत बड़ी संख्या में लोग गाँवों में रहा करते थे और बहुत कम संख्या में लोग शहरों में रहा करते थे। और जब इंडस्ट्रियलाइजेशन हो गया तो उसके बाद बहुत बड़ी संख्या में लोग शहरों में आकर बसने लगे काम की तलाश में। तो अगर आप कंपेयर करेंगे गाँवों को और शहरों को पॉलिटिक्स के नज़रिए से, तो गाँव में आप पाएँगे कि वहाँ पर कोई भी पॉलिटिकल इवेंट करना, कोई भी पॉलिटिकल काम करना उतना आसान नहीं है जितना कि शहर में है, क्योंकि गाँव में उतना ज़्यादा आपको सपोर्ट नहीं मिलेगा। और एक और रीज़न ये है कि गाँव में काफ़ी कम संख्या में लोग रहते भी हैं। लेकिन अगर आप एक शहर को देखें तो शहर में आपको लाखों की संख्या में, करोड़ों की संख्या में लोग रहते हैं। तो यहाँ पर अगर आप कोई पॉलिटिकल इवेंट करते हैं तो बहुत ही आसानी से आपको सपोर्ट भी मिल सकता है और किसी भी तरीके का बड़ा पॉलिटिकल इवेंट करना बहुत ही आसान हो सकता है। तो इस ये बेसिक डिफरेंस है शहर और गाँव में पॉलिटिक्स के मामले में। तो देखिए यहाँ पर एग्जाम्पल है, पहला एग्जाम्पल हम देखते हैं। जब काफ़ी सर्दी पड़ रही थी 1886 में ही, 1886 की बात की जा रही है, उस समय में जब बहुत सर्दी थी और इतनी सर्दी थी कि आप घर के बाहर काम भी नहीं कर सकते थे, इतनी सर्दी पड़ रही थी। तो उस समय में जो लंदन के पुअर थे वो काफ़ी एक तरीके से नाराज़ थे और उनके अंदर काफ़ी हम कह सकते हैं गुस्सा था और इस वजह से वो दंगे पर उतारू हो गए और शहर में दंगे करने लगे। और उनका डिमांड ये था कि जो उनकी कंडीशन है पॉवर्टी की, वो काफ़ी ख़राब कंडीशन में रह रहे थे, तो उस पॉवर्टी की कंडीशन से उन्हें बाहर निकाला जाए और कुछ सरकार द्वारा रिलीफ दी जाए। तो जब ये लोग दंगा कर रहे थे और पूरा इवेंट ये कर रहे थे, तो इस चीज़ को देखते हुए शहर में जितने भी शॉपकीपर्स थे उन्होंने अपने दुकानों को बंद कर दिया और वो घर चले गए। और दस हज़ार की भीड़ को देखते हुए पुलिस को भी बुलाना पड़ा, शॉपकीपर्स ने भी अपने दुकान बंद कर दिए। बहुत एक तरीके की अफरा तफरी के अफरा तफरी का माहौल हो चुका था। और ये लोग एक तरीके से मार्च कर रहे थे डेप्टफोर्ड से लंदन तक, यानी कि इनका जो आ, हम दंगा कह सकते हैं या फिर मार्च कह सकते हैं, ये डेप्टफोर्ड से लंदन तक हो रहा था। और इस मार्च को जो है और इस मार्च में आने वाले लोगों को एक तरीके से पुलिस द्वारा संभाला गया और किसी भी तरीके से इस इवेंट को ख़त्म किया गया। और इसी तरीके का एक और दंगा हुआ था 1887 में। इस टाइम, इस समय में जो ये दंगा हुआ या फिर हम राइट कह सकते हैं, इसको काफ़ी ब्रूटली, काफ़ी एक तरीके से कड़ाई से इसको सप्रेस किया गया पुलिस द्वारा। और इस इवेंट को, यानी जो 1887 में, 1887 में जो इवेंट हुआ, उस इवेंट को कहा जाता है ब्लडी संडे ऑफ नवंबर 1887, यानी संडे को नवंबर में ये इवेंट हुआ था और काफ़ी ब्रूटली लोगों को सप्रेस किया गया था। तो देखिए इस इवेंट को हमने देखा कि बहुत ही आसानी से जो गरीब लोग थे वो एक इकट्ठा हो गए, एक साथ आ गए और उन्होंने सरकार के खिलाफ या फिर पूरे सिस्टम के खिलाफ विद्रोह कर दिया। लेकिन अगर आप इसी चीज़ को गांव में देखें तो गांव में ये करना उतना पॉसिबल नहीं है, क्योंकि जो संख्या बल है आपको उतना नहीं मिलेगा और आपको उतना सपोर्ट भी नहीं मिलेगा।
और आपका जो अपोनेंट होगा यानी सरकार हम कह सकते हैं वो काफ़ी पावरफुल होगी। इसके बाद इस पूरे इवेंट के बाद यानी 1887 के बाद दो साल बाद फिर से एक इवेंट हुआ जिसमें जो लंदन के जो डॉक वर्कर्स थे वो स्ट्राइक पर चले गए और वो उन्होंने पूरे शहर में मार्च निकाला। एक राइटर के अनुसार अनुसार उस समय के एक राइटर के अनुसार हज़ारों की संख्या में जो स्ट्राइकर्स थे उन्होंने शहर के रास्तों से मार्च निकाला और इस पूरे इवेंट में कहीं भी किसी भी तरीके की ना चोरी हुई, ना किसी विंडो को ब्रोक किया गया, ना कि किसी तरीके का पत्थर चला, कुछ भी नहीं हुआ। और ये जो इवेंट था, ये जो स्ट्राइक था, ये करीब बारह दिनों तक चला और इसका मेन मकसद ये था कि डॉक वर्कर्स यूनियन जो है उसको रिकॉग्नाइजेशन मिले, यानी सरकार द्वारा रिकॉग्नाइजेशन मिले, पहचान मिले। तो देखिए यहाँ पर सिंपली मैं आपको ये समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, या फिर ये जो किताब है ये आपको ये समझाने की कोशिश कर रही है कि देखिए अगर आप बहुत बड़ी संख्या में लोगों को देखेंगे शहरों में तो उन्हें बहुत ही आसानी से पॉलिटिकल इवेंट्स में या फिर पॉलिटिकल रीजंस के में इन्वॉल्व किया जा सकता है शहरों में। और शहर का जो लार्ज पॉपुलेशन है वो एक तरीके का थ्रेट भी है और एक तरीके का अपॉर्चुनिटी भी है, क्योंकि उनसे आप एक जगह पर आपको बहुत बड़ी पॉपुलेशन मिल जाती है, वर्कफोर्स मिल जाता है, लेकिन आपके पास हमेशा ये खतरा हो सकता है कि आप एक क्या कहते हैं विद्रोह हो जाए या फिर इसी तरीके का राइट हो जाए या कुछ और हो जाए। तो जो स्टेट अथॉरिटीज़ जो हैं उन्होंने इस पूरे इवेंट के बाद, यानी ब्रिटेन की मैं बात कर रहा हूँ, स्टेट अथॉरिटीज़ वहाँ की जो थी उन्होंने बहुत सारे काम किए, बहुत चीज़ें की ताकि जो पॉसिबिलिटी है विद्रोह का, रिवेलियन का, उसको एक तरीके से कम किया जा सके या फिर ख़त्म किया जा सके। और जैसा कि एग्जाम्पल पेरिस दिखाता है। और इसके बाद अब हम आगे बढ़ते हैं तो यहाँ देखिए इमेज है जो डॉक वर्कर्स स्ट्राइक हुआ था 1889 में, उसका इमेज है। यहाँ पर काफ़ी संख्या में लोग जो हैं उन्होंने तस्वीरें खिंचाई हैं। यहाँ पर देखिए एक चीज़ है, हॉस्मनाइजेशन ऑफ पेरिस। तो देखिए ये एक इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि इसके ऊपर आपके किताब में लास्ट में क्वेश्चन पूछा गया है, इसलिए मैं आपको पढ़ा रहा हूँ। तो देखिए ये आखिर प्रोसेस क्या है, ये आखिर है क्या हॉस्मनाइजेशन। तो ये सिंपल पेरिस जो था, पेरिस शहर, उसका सुंदरीकरण का प्रोसेस है। और हॉस्मनाइजेशन इसलिए इसे कहा जाता है क्योंकि जो इस पूरे इवेंट को बनाने वाले थे, यानी जो आर्किटेक्ट थे जिन्होंने इस शहर को डिज़ाइन किया था पेरिस को सुंदरीकरण के प्रोसेस के दौरान, उनका नाम था यहाँ पर बैरन हॉसमैन, इसलिए इस प्रोसेस को हॉस्मनाइजेशन कहा जाता है। इस चीज़ को हम पढ़ लेते हैं तो आप आसानी से उस क्वेश्चन को आंसर करने पाएंगे। अठारह सौ बावन में जो लुई नेपोलियन थर्ड था, जो कि ने, नेपोलियन बोनापार्ट का भतीजा था, उसने खुद को एम्परर घोषित कर दिया। और एम्परर बनने के तुरंत बाद ही उसने पॉलिट सॉरी पेरिस का रिबिल्डिंग की शुरुआत की, यानी पेरिस को पुनः पेरिस के पुनर्निर्माण की शुरुआत की काफ़ी जोश के साथ। और इस पूरे इवेंट के लिए, इस पूरे काम के लिए जो जिस व्यक्ति को चीफ आर्किटेक्ट बनाया गया उनका नाम था बैरन हॉसमैन, बैरन हॉसमैन, और इन्हीं के नाम पर इस पूरे प्रोसेस को हॉस्मनाइजेशन कहा जाता है, हॉस्मनाइजेशन। और और वो सीन के रहने वाले थे शायद, और वो सीन के परफेक्ट थे। और उनका नाम जो है वो काफ़ी प्रचलित था और काफ़ी फेमस था। जब भी बात आती थी फोर्सिबल रिकन्स्ट्रक्शन की, यानी कि जैसे कि अब फोर्सिबल रिकन्स्ट्रक्शन इसलिए क्योंकि आप पेरिस को भी देखें तो पेरिस को भी ऐसा नहीं है कि सभी लोगों ने खुशी खुशी स्वीकार किया था कि इसको रिकन्स्ट्रक्ट करना चाहिए, फिर से बनाना चाहिए। उसका रीज़न ये था कि पेरिस को बनाने में बहुत सारे लोगों को, बहुत सारे गरीब लोगों को उनके घरों से हटा दिया गया था और बाहर दूसरे जगहों पर ले जाकर बसाया गया था। तो इसलिए कहा जाता है फोर्सिबल रिकंस्ट्रक्शन। और ऐसा नहीं है कि ये इवेंट सिर्फ पेरिस के साथ हुआ था और भी दूसरे जगहों के साथ हुआ था। और जो पुअर लोग थे, गरीब लोग थे, उन्हें पेरिस के सेंटर से हटाया गया था ताकि जो एक तरीके से पॉलिटिकल रिबेलियन ना हो इस प्रोसेस, पूरे प्रोसेस के दौरान, और जो शहर है उसकी सुंदरता को भी बढ़ाया जा सके इस वजह से। और करीब ये जो प्रोसेस था अठारह सौ बावन के बाद करीब सत्रह सालों तक चला। सत्रह सालों तक हॉसमैन जो थे वो पेरिस में रहे और उन्होंने काम किया शहर को सुंदरीकरण करने के लिए, साफ़ सुथरा करने के लिए और काफ़ी चीज़ें बनाने के लिए। और इस पूरे प्रोसेस में बहुत चौड़े चौड़े, लंबे लंबे, सीधे सीधे रास्ते बनाए गए और बॉल बॉलीवार्ड्स बनाए गए। तो ये ऐसे रास्ते होते हैं जो छायादार मार्ग सिंपली आप समझ सकते हैं। और इसके साथ ही ओपन स्पेसेस बनाए गए जहाँ पर जगह खाली थे। और इसके अलावा full grown full grown trees यानी कि जो बड़े बड़े पेड़ होते हैं उनको प्लांट किया गया। और 1870 आते आते तक जो पेरिस के जो 20 परसेंट स्ट्रीट थे उनको हॉसमैन के क्रिएशन के ज़रिए के मार्गदर्शन में बना दिया गया था, यानी उनकी मर्जी के अनुसार बना दिया गया था। और इसके साथ ही पुलिसमैन को एम्प्लॉय किया गया, पुलिस को बैठाया गया, नाइट पेट्रोल शुरू किए गए, इसके साथ ही बस शेल्टर्स बनाए गए और टैप वाटर्स बनाए गए। तो देखिए यही पूरा प्रोसेस है हॉस्मनाइजेशन, यानी जो पेरिस का रिकंस्ट्रक्शन है उसी को हॉस्मनाइजेशन कहा जाता है। तो देखिए इसका एक पॉजिटिव साइड था और एक निगेटिव साइड भी था। तो पॉजिटिव साइड हम यहाँ पर देख लेते हैं। पॉजिटिव साइड ये था कि इस पूरे इवेंट के दौरान, इस पूरे प्रोसेस के दौरान बहुत बड़ी संख्या में लोगों को जॉब्स मिले थे। और आप अगर पेरिस की बात करें तो पेरिस में उस समय में करीब 20 परसेंट लोग लोग जो थे वो इसी फील्ड में काम कर रहे थे, यानी कि कंस्ट्रक्शन के फील्ड में काम कर रहे थे। लेकिन इसके बावजूद इस पूरे प्रोसेस के दौरान करीब साढ़े तीन लाख लोगों को पेरिस के सेंटर से हटाकर किसी दूसरे जगह पर जाकर बसाया गया था, ताकि शहर की सुंदरता को ज़्यादा बेहतर किया जा सके, ज़्यादा अच्छा बनाया जा सके। लेकिन इसका एक देखिए निगेटिव साइड है या फिर निगेटिव थॉट है इस चीज़ के बारे में, वो ये है कि वहाँ के जो अमीर लोग थे, गरीब लोग तो इस पूरे प्रोसेस को ख़राब मान ही रहे थे और उन्हें काफ़ी अच्छा लग नहीं लग रहा था इस पूरे प्रोसेस में। लेकिन इसके साथ ही जो अमीर लोग थे उनका भी मानना था कि इस पूरे शहर को एक कड़ाई से या फिर बुरे तरीके से ट्रांसफॉर्म किया जा रहा है, जैसा इस शहर को नहीं होना चाहिए। और इस चीज़ में एक जो गॉनकॉट ब्रदर्स हैं, जो राइटर्स थे, वो उन्होंने 1860 में बताया है कि वो इस बात से काफ़ी नाराज़ थे कि जो पुराना जो लाइफ था सिटी का या फिर रोड्स का, उसको एक तरीके से ख़त्म कर दिया गया और या फिर हम कह सकते हैं सड़कों को मार दिया गया या फिर सड़क सड़कों के ऊपर लाइफ को मार दिया गया।
और एक अपर क्लास कल्चर को डेवलप किया गया। इस बात से वो काफ़ी ज़्यादा नाराज़ थे, ऐसा उनका कहना था। और दूसरे मानते थे कि जो हॉसमैन थे उन्होंने एक सड़कों की हत्या कर दी है और उसके जगह पर एक ऐसा शहर बनाया गया, बनाया है जिसमें रोड जो है वो काफ़ी इम्प्टी है, शहर जो है वो काफ़ी बोरिंग है और पूरा शहर जो है वो एक जैसा दिखता है, यानी हर रोड, किसी भी रोड में जाएँ तो वो आपको वैसा ही दिखेगा जैसा दूसरा रोड दिखता है। और एक प्ले किया गया था मेजो नुवे, ये 1866 में लिखा गया था। और इस प्ले में एक ओल्ड शॉपकीपर जो है वो कहता है कि अब अगर आजकल आपको थोड़ा क्या कहते हैं घूमने फिरने भी जाना है, चलने फिरने भी जाना है, तो आपको मीलों तक चलना होगा, काफ़ी दूर जाना होगा और आप किसी भी जगह जाएं तो आपको हमेशा चलना होगा। काफ़ी परेशानी चीज़ है, परेशानी नहीं मतलब काफ़ी देखने में अब उतना उदास, अब उदास लगता है, पहले जितना उतना जीवंत नहीं रहा हमारा जो शहर है वो, और पूरा शहर जो है वो एक जैसा दिखता है। तो देखिए ये जो चीज़ है निगेटिव जो थी, निगेटिव बात इस चीज़ के बारे में तो ये तो थी, लेकिन इस पूरे प्रोसेस के कंप्लीट होने के कुछ समय बाद ही ये जो निगेटिव थॉट जो थे ये ख़त्म हो गए, पूरी तरीके से ख़त्म हो गए। और ये जो चीज़ जो थी ये लोगों के प्राइड का विषय बन गई, यानी हमारा जो शहर है वो इतना सुंदर है, इतना साफ़ है, इतना अच्छा है, इस तरीके के लोगों के थॉट्स आ गए। और उसका रीज़न ये था कि जो पूरा यूरोप था, फ्रांस को छोड़ दे तो, क्योंकि फ्रांस में आपका पेरिस है, उसके बाहर के जितने भी देश थे या फिर जितने भी शहर थे वो एक तरीके से हेट करने लगे थे पेरिस को, या फिर पेरिस से एक तरीके से जलन उनके अंदर आ गया था। उसका रीज़न ये था कि पेरिस जो था वो काफ़ी खूबसूरत हो चुका था और दूसरे शहर जो थे वो उतने खूबसूरत नहीं थे। और इसके बाद जो पेरिस था वो एक तरीके का हब बन चुका था नया आर्किटेक्चरल, सोशल और इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट्स के लिए, या फिर हम कह सकते हैं क्या कहते हैं खोज या फिर एक्सपेरिमेंट, एक्सपेरिमेंट के लिए, और जो कि एक तरीके से काफ़ी इन्फ्लुएंशियल, इन्फ्लुएंशियल थे ट्वेंटी सेंचुरी के दौरान। और ऐसा नहीं है कि इन चीज़ों को सिर्फ पेरिस में या फिर यूरोप में अपनाया गया था, इसके अलावा यूरोप के दूसरे जगहों पर भी अपनाया गया था। तो ये हमने देख लिया हॉस्मनाइजेशन। इसके बाद देखिए टॉपिक नंबर फोर है। टॉपिक नंबर फोर को हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। टॉपिक टॉपिक का नाम है the city in colonial India. तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा जब वीडियो तैयार हो जाएगा। तो मिलते हैं आपसे हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।